Jai Sai Ram everyone, welcome to मेरे साई। आशा करती हूँ साई कृपा से आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज एक नया अनुभव शेयर करूँगी आप सभी के साथ। उसके साथ साथ एक बहुत ख़ास रीज़न के लिए किसी ने ग्रुप प्रेयर का रिक्वेस्ट किया है। वेल, आज ममता जी ने ग्रुप प्रेयर का रिक्वेस्ट किया है। रीज़न ये है कि आज 29 दिसंबर उनके बेटे, उनका बेटा शुभम का बर्थडे है। तो मैम चाहती हैं कि उनके बेटे का टेंथ का बोर्ड एग्ज़ाम बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए, अच्छा मार्क सिक्योर करे, साई उनके बेटे को सद्बुद्धि दे, अच्छा इंसान बनाए। सबसे बड़ी बात वो चाहती हैं कि मेरे साई परिवार के सभी सदस्य इस खास दिन में शुभम को बहुत बहुत आशीर्वाद दे। So first of all Shubham, very happy birthday to you. और जन्मदिन है, बहुत खास दिन है आपके लिए, बहुत अच्छे से मनाइए। और सभी साई devotees से कहूँगी, मेरे साई परिवार के सभी मेंबर्स से मैं यही कहना चाहती हूँ, प्लीज़ शुभम को बहुत बहुत आशीर्वाद दीजिए ताकि ये अपना और अपने साथ साथ अपने माता पिता का नाम रोशन करे। शुभम का ज़िंदगी खुशियों से भरा हो, अच्छा सेहत मिले और शुभम के सभी मनोकामना साई पूरी करे। वेल, आज आप सभी के साथ एक बहुत सुंदर सा अनुभव शेयर करूंगी। ये अनुभव हमारे साथ शेयर करती हैं बीना जी। बीना जी बताती हैं ये बहुत साल पहले की एक अनुभव है। आ, शादी के दो साल बाद बीना जी जब गर्भवती हुई तब एक दिन आ, सपने में साई स्वप्न आ, एक दिन स्वप्न दर्शन साई देते हैं और उन्हें कहते हैं कि तुम्हें बेटा होगा। पर क्या होता है ना, बीना जी का मिसकैरेज हो जाता है। ठीक है, बीना जी साई भक्त है और उन्हें तब लगा कि साई जब जो कहते हैं वो कभी झूठा नहीं हो सकता। तो घर में सभी बहुत दुखी थे, पर उस हालत में भी मैम ने हिम्मत नहीं हारा। वो जानती थी कि साई ने जब कहा है बेटा होगा तो होगा। मैम बताती हैं कि इसके बाद भी वो तीन बार गर्भवती बनी, पर तीन बार उनका मिसकैरेज हुआ। टोटल उनका चार बार मिसकैरेज हुआ। और उसके बाद भी मिस चार चौथा टाइम मिसकैरेज होने के बाद भी साई ने उन्हें फिर से स्वप्न दर्शन दिया और कहा कि तुम्हें बेटा होगा। तो मैम ना अपने मैम ने सर से कहा था दो बार ही कि मुझे साई ने स्वप्न दर्शन दिया। पहली बार जब वो गर्भवती बनी थी तब भी उन्होंने आ, सर से कहा था। जो फोर्थ टाइम उनका मिसकैरेज हुआ तब भी मैम ने सर से जिक्र किया था कि साई ने मुझे स्वप्न दर्शन दिया है कि तुम्हें बेटा होगा। तो सर ना बहुत नाराज़ हो गए कि ये सब तुम्हारी सोच है, वहम है, ऐसा कुछ नहीं हो सकता। अगर साई को सच में तुमको बेटा देना था तो चार बार मिसकैरेज नहीं होता, वो बचा लेता। तो ये सब वहम है, तुम बहुत वीक हो, तुम्हारे माइंड में वही घूम रहा है कि तुम्हें संतान चाहिए, एक बच्चा चाहिए, इसीलिए तुम ये सब सपने देख रही हो, इसका वास्तव से कोई लिंक नहीं है। पर मैम को पता था कि साई ने जब कहा है कि बेटा होगा तो बेटा होगा, ठीक है। उनको मतलब स्पेसिफिकली लड़का ही नहीं चाहिए था, उनको संतान चाहिए था, ठीक है। पर साईं ने उनको दो बार सपने में कहा था तुमको बेटा होगा। तो आ, मतलब फोर्थ मिसकैरेज होने के बाद दो साल बीत गए। मैम चाहती थी कंसीव करना, पर सर उस टाइम रेडी नहीं थे, ठीक है। सर को लग रहा था कि फिर से वो कंसीव करेंगी तो फिर से मिसकैरेज होगा, और डॉक्टर ने भी कहा था कि अगर इस बार वो कंसीव करती है तो बहुत क्रिटिकल कंडीशन होने वाला है, इधर बच्चा बचेगा या फिर बीना जी खुद बचेंगी, ठीक है। बहुत सीरियस एक कॉम्प्लिकेटेड प्रेगनेंसी होने वाला है। तो सर इसलिए राज़ी नहीं थे, पर मैम को साईं के आ, कहे हुए बातों पे यकीन था, उनके लिए वो पत्थर की लकीर है, ठीक है। तो क्या होता है, मैम कंसीव करती हैं, सॉरी मैम एक बार क्या होता है, मैम को आ, उल्टी होता है, ठीक है, सुबह सुबह बहुत उल्टी होता है, नौशिया फील होता है। तो फिर मैम को लगा कि आ, अब वो प्रेग्नेंट है। जब डॉक्टर दिखाने गए तो डॉक्टर ने कहा कि नहीं, आप प्रेग्नेंट नहीं हो, आपकी यूट्रस में ट्यूमर है और ये ब्लड सींचेगा, ठीक है, ये आ, आपके अंदर रहेगा तो ब्लड सींचेगा, ये डेवलप जितना होगा सिम्टम्स इसका वैसा ही होगा जैसे एक प्रेग्नेंट औरत का होता है, पर ये आपका बच्चा नहीं, इट्स अ ट्यूमर। तो अच्छा यही होगा कि आप इसको जल्द से जल्द ऑपरेट कर दें। पर बीना जी थी आ, मतलब टोटल अगेंस्ट कि ऑपरेशन नहीं कराना, ये मेरा बच्चा है, ये ट्यूमर नहीं है। सर ने कहा कि करा लो, सोनोग्राफी में भी ट्यूमर ही दिखा था उन लोगों को, ठीक है। तो सर कह कह रहे थे कि तुम ऐसा मत करो, अभी पाँचवा महीना हो गया, छठा महीना हो गया और ट्यूमर पेट में बढ़ रहा था। तो डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद डॉक्टर ने कहा कि आप फिर से सोनोग्राफी कराओ, पर मैम थी नाराज़ कि मैं सोनोग्राफी नहीं कराऊंगी, मैं कुछ भी नहीं कर, करूँगी, ये मेरा, I know कि मेरे पेट में मेरा बच्चा पल रहा है। तो डॉक्टर ने कहा कि आप नादान बन रहे हो, आप ना समझ बन रहे हो, अगर आप ऐसा करती रही और आपका ट्यूमर जिस तरीके से बढ़ रहा है, आप चेकअप नहीं करा रही हो, हम जो दवा दे रहे हैं आप वो नहीं ले रहे हैं, तो एक टाइम आएगा ना कि ट्यूमर आपके अंदर ही ब्लास्ट करेगा, ठीक है। तो ये ठीक नहीं है, ट्यूमर फट जाएगा और उससे आपके हेल्थ को बहुत हानि पहुंचेगा। आप इस आ, मतलब सीरियसनेस को नहीं समझ रहे हैं, सिचुएशन इतना सीरियस है, आपका हालात इतना सीरियस है, आप समझ नहीं रहे। पर मैम नाराज़ थी कुछ सुनने में, उन्होंने कहा कि मैं हरगिज़ आपका दिया हुआ दवाई नहीं लूँगी, ना ही मैं सोनोग्राफी कराऊंगी, मैं जानती हूँ कि मैं गर्भवती हूँ, मेरे पेट में मेरा बच्चा पल रहा है। मैम बताती हैं कि प्रेग्नेंट जब कोई होता है, प्रेगनेंसी के दौरान डॉक्टर बहुत सारे दवाई देते हैं ताकि पेट के अंदर जो बच्चा पल रहा है प्रॉपर डेवलपमेंट हो, है ना। तो बहुत सारे दवाई तब चलता है माँ को, प्रेग्नेंट वुमेन को। तो मैम ने कहा कि वो इतनी डरी हुई थी कि डॉक्टर अगर कुछ आ, ऐसा दवाई दे दे जो वो कंज्यूम कर ले और फिर बच्चे को अगर कुछ हानि पहुंच जाए, तो वो क्या करती थी ना, डॉक्टर का प्रेस्क्राइब किया हुआ कुछ भी मेडिसिन वो नहीं लेती थी। इंस्टेड मतलब जब से उनको लगा कि वो प्रेग्नेंट है तब से लेके वो नाइन्थ महीने तक ऊदी पानी पीती थी, ठीक है, ऊदी पानी पीती थी और पेट पे खाली ऊदी लगाती थी, ठीक है, और कहती थी कि साईं आप मेरे बच्चे की रक्षा करो, आप मेरे बच्चे की रक्षा करो। अब क्या होता है, नौवां महीना उनका चल रहा था, तो वो फिर से एक बार सपने में देखती हैं कि साईं एक बगीचे में बैठे हुए हैं और उस बगीचे में बहुत सारे छोटे-छोटे बच्चे हैं, ठीक है, बहुत सारे छोटे-छोटे बच्चे, बच्चों की किलकारियाँ, बच्चे हंस रहे हैं, आ, कोई छोटा सा बच्चा दौड़ रहा है, मतलब बहुत छोटे-छोटे बच्चे आ, वो देखती है, दो साल का बच्चा, एक महीने का बच्चा, एक दिन का बच्चा, ठीक है, और आ, साईं उस बगीचे में बैठे हैं, बहुत हंस रहे हैं। तो मैम जाके साईं के पास बैठती है, ये सब वो सपने में देखती है, ठीक है, वो देखती है कि वो साईं के पास जाके बैठती है और साईं से कहती है कि साईं आपने कहा था मुझे बेटा होगा, सब मानते हैं कि मेरे पेट में ट्यूमर है, पर मैं जानती हूँ मेरे पेट में मेरा बच्चा पल रहा है, साईं इस बार कुछ नहीं होगा ना। तो साईं क्या करते हैं, एक बच्चा को उठाते हैं, छोटा सा बच्चा, ठीक है, उठा के मैम के गोद में दे देते हैं और साईं कहते हैं कि दिया बच्चा तुम्हें बेटा होगा। ये देख के उनका सपना टूट जाता है। ये उनका नौवां महीना चल रहा था और जैसे ही सपना टूटता है उनको होता है बहुत लेबर पेन, ठीक है, उनको हो रहा था लेबर पेन, पर फैमिली के सभी बहुत पैनिक्ड हो गए कि जो ट्यूमर है ये एक क्रिटिकल स्टेज में आ गया है, आ, अब मतलब मैम का कुछ सीरियस होने वाला है, ठीक है। सर बहुत रो रहे थे, सर ने हिम्मत हार दिया था कि बहुत डांटा भी मैम को उस हालत में कि तुम अगर एक बार सुन लेती, अगर इस ट्यूमर का तुम ऑपरेशन करा लेती, अगर तुम नौ महीने बिना ज़िद के एक बार डॉक्टर के पास चलती तो आज ये दिन तुम्हें देखना नहीं पड़ता, मैं तुम्हें, मुझे लगता है कि मैं तुम्हें खो दूंगा। पर मैम ने कहा सर से कि विश्वास रखो हमारा बेटा आ रहा है। वो हॉस्पिटल गई <laughs> और देखिए मैम के विश्वास, मतलब साईं पे विश्वास हो तो ऐसा। हॉस्पिटल जाती हैं, वहाँ पे सर्जन आता है, जो भी होता है। मैम ने कहा था कि प्लीज़ ट्यूमर वाले सर्जन को मत बुलाना, मैं प्रेग्नेंट हूँ, विश्वास करो, गायनोकोलॉजिस्ट बुलाना, मेरा बच्चा होने वाला है, मैं माँ बन चुकी हूँ। मैम कहती हैं कि उस लेबर पेन में भी मैम ऐसा कहती गई और जब ओटी में मैम को ले जाया गया, सबके लिए ये एक बहुत आश्चर्य की बात थी कि पेट में ट्यूमर नहीं था, मैम गर्भवती थी और मैम को बेटा हुआ। मैम कहती है ये एक अनुभव जब वो किसी को सुनाती है ना तो कोई मानता नहीं है कि ऐसे कैसे तुम आ, आ, मतलब नौ महीने बिना डॉक्टर के पास आ, ग, मतलब गई, डॉक्टर को नहीं दिखाई, तुमने सपना देखा, ऐसे कैसे हो सकता है, तुमने ज़रूर दिखाया होगा, तुम झूठ बोलती हो। तो मैम कहती है कि मैं ये अनुभव मेरे साईं परिवार के साथ इसलिए शेयर करना चाहती हूँ क्योंकि मुझे पता है यहाँ पे सभी साईं डिवोटीज़ हैं जो साईं को बहुत मानते हैं, बहुत विश्वास करते हैं, और वो जब ये अनुभव सुनेंगे तो इस अनुभव को सुन के वो हंसेंगे नहीं, वो विश्वास करेंगे और उनके मन में भी उम्मीद की किरण जागेगी। तो मैम बताती है ना कि कोई उनको विश्वास नहीं करता कि ऐसा थोड़ी ना हो सकता है, तुम प्रेग्नेंट हो, नौ महीने तक कोई दवाई ववाई कुछ नहीं चला तुम्हारा, ना ही तुम सोनोग्राफी करती थी, खाली ऊदी पानी पीती थी, ऊदी लगाती थी, ऐसे थोड़ी ना होता है। पर जब साईं, मैम वही कहती ना कि जब साईं ने आपको कह दिया कि ये आपके जीवन में होने वाला है तो होने वाला है, आपके ग्रह नक्षत्र भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि आपके ग्रह नक्षत्र भी तो उन्हीं के हाथों में है, है ना। तो मैम बताती है उनको बेटा हुआ और नाम रखा मैम ने साईं, और आज उनका बेटा पच्चीस साल का है, ठीक है। तो देखिए ना, ये सपना, मतलब सपना भी कितना सुंदर और कितना अद्भुत। मैं सोच रही थी जब मैं पढ़ रही थी इनका अनुभव कि साईं ने कहा तुमको बेटा होगा, तो एक बार मिसकैरेज हो गया, फिर फोर्थ टाइम, चार बार उनका मिसकैरेज हुआ था, फोर्थ टाइम भी साईं ने कहा था कि तुमको बेटा होगा, ठीक है। साईं ने कभी ये नहीं कहा कि तुमको बेटा नहीं होगा, साईं ने अश्योर किया था कि तुमको बच्चा होगा, you will give birth to a child. और जब वो प्रेग्न-, प्रेग्नेंट बनी, घर में सभी खिलाफ थे, ठीक है, तब भी मतलब नाइन्थ मंथ में साईं क्या करते हैं, फाइनली सपने वो जो देखती है कि साईं एक बच्चा उठा के उनके गोद में दे देते हैं, एक कंफर्मेशन की अब मैंने ये बच्चा उठा के तुम्हारे गोद में दे दिया है, अब वो कहीं नहीं जाने वाला। तो सच में साईं के आ, क्या कहूँ, साईं के बात ही निराली, साईं के, साईं का महिमा भी अपरंपार। मतलब मेरे पास शब्द नहीं है, I am overwhelmed. मैं मतलब मैं जो अनुभव सुना रही हूँ ना, मेरे मुंह पे इतनी, मेरे चेहरे पे बहुत बड़ी स्माइल है। बहुत अच्छा लगा सुन के ये अनुभव बीना जी। बस यही कामना करूँगी साईं कि जिन जिन के गोद अभी भी सूने पड़े हैं साईं, उनके भी झोली भर दो आप, संतान प्राप्ति का सुख दे दो आप, क्योंकि ये आप ही कर सकते हैं। आपसे मतलब कोई और नहीं है कि ये चमत्कार कर सके, ये सिर्फ आप ही कर सकते हो। So thank you so much Beena ji, इतना सुंदर सा एक अनुभव हमारे साथ शेयर करने के लिए। और may God bless you, may God bless your child too. और आप सभी को यही कहना चाहूँगी, अनुभव अगर सुनना अच्छा लग रहा है और uh, बार बार सुनना चाहते हैं, जुड़ जाइए मेरे साई परिवार से। अगर अनुभव शेयर करना है तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, या फिर मेरे Instagram में भी डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। Email ID, Instagram account ID, WhatsApp number तीनों ही डिस्क्रिप्शन पे जुड़ा हुआ दिया हुआ है। और क्या मैं कहना चाहती हूँ कि शेयर कीजिए साईं की महिमा का, क्योंकि आपको पता नहीं है किसी को शायद इस वक्त ये सब चमत्कार सुनने की बहुत ज़रूरत है, ताकि उनके लाइफ में भी जो डार्कनेस है ना वो मिट जाए। ठीक है, मिलती हूँ बहुत जल्दी एक नए अनुभव के साथ। चलते हैं, Jai Sai Ram.